टेग टीवी अप्टेट्स यू अबाउट कोरोना सिचुएशन इन कैनडा एंट अराउंड दे गलोग डेली कनेडियन न्यूस बुलेटिन इन हिंदी एंद उर्दू अनली अट टेग टीवी टेग टीवी अबाउट कोरोना सिचुएशन इन हिंदी एंद उर्दू लड़केंज आइस होकी मैच कनेडियन हाइज कमिशनर रेफरी बन गई कनेडियन खिलारियों और कनेडा के सिफारत खाने की अमले की भी स्पोर्स फेस्टिवल में शिर्कत कनेडियन हाइज कमिशनर का कहना है कि हुंसा और चितराज समेथ कनेडा की खिरारियों के दर्मियान एक हैरत अंगेज मैच यादकार बन गया इन्वारिमेंट कनेडा की जानिप से टॉर्णिटो के लिए शदीद मौसमी वार्निंग जारी टॉर्णिटो में 20 से 25 सेंटी मीटर तर पर पाही का इमकान शहरियों को महताज रहनी का मशवरा कैनेडा में जल्दी फाइजर की कुरोना वार्स बचाओं की टैबलेट्स की मनसूरी का इमकान हैल कैनेडा का कहना है कि फाइजर की टैबलेट को 7 से 10 दिन में मनसूरी मिल सकती है माहरी इनका कहना है कि टैबलिट के मन्सूरी से कोरोना वारिस पर कावो पाने में मदद मिलेगी कैनेड़ा भर में कोरोना वारिस के फैलाओं में एक बार फिर जाफा मरीजों के मचमूर इतादा 26,88,751 तक जा पहुंची जबकि हलाकतیں 30,957 हो गई जो बाइडन ने अबादत का में लोगों को यरगमाल बनाने के वाकिये को दहशत करदी करा दे दिया जो बाइडन का कहना है कि जादा मालूमात नहीं कि मसल्बा शक्स ने उस अबादत का को क्यों निशाना बनाया 44 साला शक्स बरतान भी शहरी था अफगानिस्तान के अंदरूनी मौामलात में मुदाखलत नहीं करेंगे चीनी सफीर की अफगान वजिर खार जासे मुलाकाद चीन के अफगानिस्तान को मदद जारी रखने की यकी इंतखानी चीन में ओमी करोन का पहला मुकामी के सामने आ गया मतासरा शक्त से राफ़ते में आने वाले तक्रीबन धाई हजार अफ़ाद के कोरोना टेस्ट कोरोना को ओमी करोन वैरियन्ट तेजी से दुनिया को अपनी लपेट में ले ले लगा हैगनाईज आपने जानी और अब खबले तफसील के साथ ग्रीनिश हैं सानिटाइजर ना ओईली ना स्टिकी ना बद्बू और मुकमल अब्सॉर्प्शन और हाथ नर्म, मुलाइम और साथ आज ही अपनी खरीबी फर्मसी से खरीदें या हमारी वेबसाइट को और्टर करें www.greenish.com वादी हुन्जा में जारी स्पोर्ट्स फेस्टिवल में शिर्कत और खिलारियों की होसला अवजाई के लिए कनेडिन इम्बेसिडर वेंडी किलमोर हुन्जा पहुची और आइस हौकी के मकाबले में रफ़ी के फराइस अन्जाम दिये मजीद चौनते हैं इस रिपोर्ट में पहाडों के नगरवादी हुन्जा में खुन जमा देने वाली नुक्त अन्जमात से भी कम दर्जा हरारत में मुनाकिदा सालाना कराकरम विंटर इस्पोर्ट्स लव्ट का मिला सच गया कینیडियन इंबेसिडर अल्तित हुन्जा के हजार साला कदीम तारीखी ताला पे मुनाकिदा कराकरम विंटर इस्पोर्ट्स लव्ट सीजन पूर के आईस हुकी में हिस्सा लेने के लिए अपने कینेडियन खिलाडियों और कैनेडा के सिफारत खाने के अमले के साथ हुन्जा पहुंच गई अल्तित हुन्जा में इस कार्फ की जानेब से हुन्जा में अताबाद जीन के करीब होने वाले खरा-करण विंटर एस्पोर्ट लफ में पाकिस्तान की तारिख का पहला और मनफरेट टर्नमिन्ट जारी है जबके इसके साथ साथ हुकी, आइस क्लाइंबिंग, माउंटेंज साइकलिंग और ग्लेशियर वाक समेट मुक्तलि मकाबले जारी है विंटर स्पोर्ट लफ सीजन फूर में शिरकत करने और खिलाडियों की हासला अफजाए के लिए कैनेडियन इमबैसिडर वेंडी गुलमोर हुन्जा पहुची और आइस हौकी के मकाबले में रैपरी के फराइस अंजाम दिये उन्होंने कहा के हुन्जा और चित्राल समेट कैनेड़ा की खिलाडियों के दम्यान एक हैरत अंगेस मैच यादकार बन गया इन्वार्मिंट कैनेड़ा की जानब से टरॉंटो के लिए शदीद मासमी वार्निंग जारी की गई है जिसके मताबिक शहर में 20-25 सेंटी मीटर तक बड़क पर सकती है मजीद चानते हैं इस रिपोर्ट में Environment Canada की जानिब से ट्रॉंटो के लिए शदीद मौसमी वार्निंग जारी की गई है जिसके मताबिक शहर में 20-25 सेंटीमीटर तक बड़ पढ़ सकती है उटावा में Environment Canada ने 25 और 40 सेंटीमीटर के दम्यान कल बड़ बड़ पारी की पेशकोई की है कुछ आलाकों में 50 सेंटीमीटर तक बड़ पारी हो सकती है मौसम सल्मा का बरवारी का एक बहुत बड़ तूफान ऑंटेरियो की तरफ बड़ रहा है जो कुछ इलाकों में शदीद बरवारी का बाइस बन सकता है और ड्राइविंग के लिए खराफ सुरत हाल पैदा कर सकता है मौसमियाती एजनसी का कैना है कि बरव बहुत ज्यादा गिरेगी जिसकी शराफ चार से साथ सेंटीमीटर पी घंटा मुम्किन है जबके शहर 50 किलो मीटर पी घंटा की रफ्तार से हावाई चलने की भी तवको है तेज हवाँ और बरवबारी की वज़ा से हदे निका भी मतासिर हो सकती है इन्वार्मेंट केनिडा ने कहा कि मतवके शदीद बरवबारी की वज़ा से सफर मुश्किल हो जाएगा नियागरा फॉल्स, सेंट कैथरिन्स, वैलिंट, ग्रिम्बिसी, किंस्टन, ओटावा, पीटर बोरो, ब्रॉक्वेल, टुइट और कारन वाल जैसे इलाकों को कई सेंटीमीटर के दम्यान बरवबारी के लिए तयार रहना चाहिए इनवार्मेंट कैनेडा की जानब से शेहरियों को खेर सरूरी सफर से गुरेस का मशवरा दिया गया है शेहरी इलाकों में रश के आखात में ट्राफिक पर नुमाया असर पड़ सकता है दूसी जानब अमरीका में एक और बरवबानी तूफान आगया ताकतवर बरवबानी तूफान ने अमरीका की मशर्की रियासतों को अपनी लपेच में ले लिया शदीद बरवबानी तूफान के बाइस एमरजनसी डिकलेर कर दी गई तफसिलात के मताबिक अमरीकी रियासत जॉर्जिया, वर्जीनिया, शुमाली और जुनूबी कैरोलेना में शदीद बरवबानी तूफान के बाइस एमरजनसी डिकलेर कर दी गई बरवबानी तूफान के बाइस दो लाग से जाएद घरों को बिजडी की पराहमी मौतल हो गई जबके हजारों पर वाज़े भी मनसूख कर दी गई शुमाली कैरोलेना के कई अलाकों में रिकार्ट परवबारी के बाइस दो अफराद हलाक हो गए जबके कैनेड़ा के नियॉयोर्क से मुलहका सूबे और ऑंटेरियों में भी वर्फानी तूफान ने तबाही मचा दी कैनेड़ा में जल्द ही फाइजर की कोरोना वारस से बचाओ की टैबलेट के इस्तिमाल की इजासत का इमकान है तहम ये अभी तक वाज़े नहीं है कि तरसील कब शुरू होगी या कैनेड़ा को पहले कितनी मिक्दार मिलेगी इस सवाले से मसीच जानते हैं कैनेड़ा में जल्द ही फाइजर की करोना वारस से बचाओ की टैबलेट के इस्तिमाल की इजासत का इमकान है चीफ मेडिकल एडवाइजर डॉक्टर सिप्रिया शर्माने जुमेरात को कहा कि हेल्थ कैनेड़ा को साथ से दस दिन में कोविड-19 के लिए फाइजर के पैक्स साथा दवा की परहमी के मसाइल ने अमरीका में भी पहुँचना नाकाबल यकीन हद तक मुश्किल बना दिया है जहां क्रिसमस से पहले इसकी इजासत थी कैनेडियन हेल्थ लीडर्स और कुछ प्रेमियर्स हेल्थ कैनेड़ा पर अवामी तोर पर दबाव डाल रहे हैं कि वो इस दबाव को ग्रीन लाइट करें जो सार्स कोवी टू फाइरस को रूपता है जो कोवीड-19 को मरीज के जिसम के अंदर दुबारा पैदा होने से रू कैनेड़ा पर में करोना वार्स से मतासिर होने वालों की तादा 9,15,940 तक जा पहुंची है जबके हलाकतों की तादा 10,359 है मज़ीच चौनते हैं इस रिपोर्ट में कैनेड़ा भर में करोना वार्स के फैलाओं में एक बार फिर इज़ाफ़ा देखने में आ रहा है आखरे इतलाद के मताबिक कैनेड़ा भर में करोना के मरीजों की वच्मी तादा 26,88,751 तक जा पहुंची है जबके हलाकतیں 30,957 हो गई मुल्क बर में 22,751,528 से जायत मरीज से हैतियाब हो चुके हैं आंटेरियो सूबे में करोना केसिस की तादाद सबसे जादा है सूबे भर में करोना वार्स से मतासिर होने वालों की तादाद 9,15,940 तक जा पहुंची है जबके हलाकतों की तादाद 10,399 है कैनेडा में करोना वार्स के सबसे जादा हलाकतیں क्यू बैक सूबे में हुई हैं सूबे में करोना वार्स के मचमुई केसिस की तादाद 7,75,720 है जबके सूबे में करोना वार्स के बाईस होने वाली हलाकतों की तादाद 12,028 तक पहुंच चुकी है कینیڈین सूबे अलबर्टा में भी इस महलिक वबा में इजाफा देखने में आ रहा है अलबर्टा सूबा इस वक्क करोना वायरिस की वज़ा से बहरानी सूरतिहाल का सामना कर रहा है सूबे में 4,3,332 अफराद करोना वायरिस से मतासिर हुए हैं जबके 3,352 अफराद हलाक हो चुके हैं ब्रेटिश कॉलम्बिया में केसिस की तादा 2,91,246 है जबके सूबे में करोना वायरिस से होने वाली हलाकतों की तादा 2,449 है अमरीकी सदर जो बाइडन ने टैकसास में लोगों को यलगमाल बनाने के वाकिए को देशितगर्दी करार दे दिया अमरीकी सदर का कहना था कि ज्यादा मालूमात नहीं कि मुसल्ला शख्स ने उस अबादतगा को क्यों निशाना बनाया वजी चौनते हैं इस रिपोर्ट में अमरीकी सदर जो बाइडन ने टैकसास में लोगों को यलगमाल बनाने के वाकिए को देशितगर्दी करार दे दिया जो बाइडन ने कहा कि यहूदी अबादतगाह के वाकिए पर अटार्णी जर्नल से बात की है हमला करने वाले शख्स ने मुवयना तोर पर सड़क पर अपना हतियार निकाला अमरीकी सदर का कहना था कि ज्यादा मालूमात नहीं कि मसल्ला शख्स ने इस अबादतगाह को क्यों निशाना बनाया वाज़र है कि अमरीका की रियासत टेकसास में यहूदी अबादतगाह में दाखिल होकर राहिब समेत मुवयनत आपर चार अफराद को यरखमाल बना लेने वाले शख्स की शनक्त हो गई है FBI का कहना है कि टेकसास में यहूदी अबादतगाह में चार अफराद को यरखमाल बनाने वाला बरतानवी शहरी था मीडिया रिपोर्ट्स के मताबिक 44 साला बरतानवी शहरी का तालग लिंका शायर के अलाके बलाक बर्न से है दूसी चानव अमरीकी रियासर टेकसास के गवर्नर ग detach आइबिट ने दावा किया है कि कोली विली की बैते इसराइल लामी यहूदी अबादतगाफ में यरखमाल बनाये गये तमाम अफराद को वाजिया करवा लिया गया है टेकसास के गवर्नर ग्रेट एविट ने समाजी राप्ते की वैबसाइट ट्विटर पर बयान में बताया कि तमाम यर खमाली जिन्दा और महफूस हैं हुकाम ने बताया कि हुकाम अमारत में दाखिल हुए तो उन्होंने दीगर तीन यर खमालियों को बचा लिया जबके यर खमाल बनाने वाला शख्स मारा गया चीनी सफीर ने अफ़ान वजिर दाखला सिराजदीन हकानी से कहा है कि अफ़ानिस्तान के अंदरूनी मौामलात में चीन मदाखलत नहीं करेगा इस हवाले से मजीद चानते हैं चीनी सफीर ने अगवान वजीर दाखला सिराजदीन हकानी से कहा है कि अगवानिसान के अंदरूनी मौमलात में चीन मदाखलत नहीं करेगा। तफसिलात के मुताबक अगौन वजारतِ خार्ज़ा के तर्जमान ने कहा कि चीनी सफीर वांग यू की जानशेंग से यकीन दहानी कराइ गई है कि अगौनिस्तान के अंदूनी मौमलाथ ते कोई मदाखलत नहीं की जाएंगी तर्जमान के मताबे चिनी सफीर वान जुँ ने आखवान वजीर दाखला सिराजद्दीन हकानी से मिलाकात की जिसमें चिनी सफीर ने उन्हें इनधाद देने की यकिन देहनी कराई चीनी सफीर ने ये भी कहा कि अगवानिस्तान के अंजूनी मौमलात में हम कोई मदाखलत नहीं करेंगे वाज़र है कि तालबान की अगवान हकूमत खिते के दीगर मुमालिके साथ तिजारती रवाबत इस्तवार करने की कोशिशे कर रही है इस सिल्सले में अगवानिस्तान और तुरकमानिस्तान के हुकाम के दर्मयान आज दो तरफा सियासी, सिफार्थी और एक्तिसादी तालुकात, सिक्यूर्टी तावन, तैपी और ताप मनसूबों के जल आगास पर बातचीत की गई है अगौनिस्तान चाहता है कि तर्कमानिस्तान के साथ तिजारती और निजी शुवे की सरगर्मियों में इजाफा किया जाए मारबल, खुश्क और ताजा मेवजात और दीगर अजनास की वरामदाथ में इजाफा हो अगवान इस्लामी अमारात के नाइब तर्जमान बिलाल करीमी ने ट्विटर पर कहा कि बंदरगाहों में रेलवे के ना मुकमल मनसूमों की तक्मीर और अगवानिस्तान में सोलर और विंट पावर में सरमयकारी के हवाले से भी मुपीद बातचीद और इत्फाके राय किया इस बात पर भी इत्फाक किया गया कि अगवानिस्तान के रास्ते को वस्ती और जनुबी एशिया के दर्मियान ट्रांजिट के लिए इस्तेमाल किया जाएगा और ये रास्ता माया, पुद्रती गैस, मादनियात और खुराक ले जाएगा कोरोना को ओमी करोन वेरियंट तेजी से दुनिया को अपनी लपेट में लेने लगा, एक ही दिन में 32 लाग से जाएग नए केसे इस रिपोर्ट हुए, मज़ी तफसिला जानते हैं इस रिपोर्ट में चीन के शहर बीजिंग में ओमी करोन का पहला मुकामी केस सामने आ गया है, इंतिजामिया ने मुतासरा शख्स से राप्ते में आने वाले तकरीबां धाई हजार अफराद के करोना टेस्ट किये हैं जबके मरीज का कंपाउंट और दफ्तर सील कर दिया गया है, दुसी जानि करोना का ओमी करोन वेरियंट तेजी से दुनिया को अपनी लपेट में लेने लगा है, एक ही दिन में 32 लाग से जायद नए केसिस रिपोर्ट हुए हैं, अमरीका में 8 लाग, फ्रांस में 3 लाग और भारत में 5 लाग से जायद अफराद मतासर हुए हैं, बरतानिया ने आज यानी पीर से 16 साल के नौजवानों में करोना बूस्टर वाक्सिनेशन शुरू करने का फैसला किया है, इलावा अजी आस्ट्रिया में वाक्सिनेशन लाजमी करार देने की मजविज़ा कानून साजी के खिलाफ हजारों अफराद ने एहतिजाजी मार्च किया टैग टीवी के पाकिस्टान स्टूडियो से फिलवक्त इतना ही मजीद खबरों और अपडेट्स के लिए देखते रहे हैं टैग टीवी टैग टीवी अपडेट्स यू अबाउट करोना सिचुएशन इन कानड़ा एंड अराउंड गलूब Daily Canadian News Bulletin in Hindi and Urdu only at TAC TV